Principles of Systematics module 217, class Aves. Class Aves के जो एनिमल्स हैं इनको बर्ड्स भी कहा जाता है। जो बर्ड्स हैं इनके अंदर खास किस्म की एडेप्टेशंस हैं। बर्ड्स के अंदर they are bipedal, feathered and warm blooded animals. Amphibian और रेप्टाइल्स की बात हमने जब की तो हमने ये कहा कि ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं, ये अपने बॉडी का जो टेम्परेचर है उसको रेगुलेट नहीं कर सकते। लेकिन बर्ड्स ऐसे एनिमल्स हैं जो कि वार्म ब्लडेड हैं, they have ability to regulate their body temperature. उसके अलावा इनके जो फोर लिम्स हैं they are modified into wings और इनके अंदर फैदर्स मौजूद होते हैं। उसके अलावा the hind limbs are adapted for perching, walking और स्विमिंग। इसी तरीके से एक्सेप्ट प्रीन ग्लैंड और oil gland at the base of the tail, no skin gland is present. ये जो ग्लैंड्स की हमने बात की थी ये एम्फीबियन के अंदर मौजूद थे, रेप्टाइल्स के अंदर हमने कहा मौजूद नहीं है, लेकिन बर्ड्स के अंदर प्रीनियल ग्लैंड मौजूद है, इसके अलावा और ग्लैंड्स मौजूद नहीं है। उसके अलावा जो ऑस्ट्रिच एंड पैरट हैं इनके अंदर ऑयल ग्लैंड भी मिसिंग है। उसके अलावा the upper and lower jaws are modified into beak which lack teeth. क्योंकि इनके अंदर जास की मॉडिफिकेशन हो गई है बीक, क्योंकि इनका जो मोड ऑफ फीडिंग है वो डिफरेंट है, इस वजह से इनकी बीक के अंदर टीथ मौजूद नहीं है। उसके अलावा legs are modified for walking और ग्रास्पिंग, पर्चिंग, वॉन्डरिंग और स्विमिंग। उसके अलावा इनकी जो लेग्स हैं, legs bear horny epidermal scales. जो बर्ड्स हैं इनकी अगर हम बोन्स की बात करें तो इनकी जो बोन्स हैं वो हॉलो हैं, क्योंकि बर्ड्स ने फ्लाई करना होता है और फ्लाई करने के लिए ज़रूरी होता है कि इनके जो बॉडी की जो बोन्स हैं वो कम वज़न की हों, इसी वजह से इनके अंदर जो बोन्स हैं वो हॉलो हैं। उसके अलावा इनके अंदर एयर सैक्स होते हैं और एयर सैक्स जो है इवन बोन्स तक चले जाते हैं, इसी वजह से इनकी जो बोन्स हैं उनका वज़न कम होता है। लेकिन इनकी जो बोन्स हैं ये बहुत वीक होती हैं, इसी वजह से ये कहा जाता है कि जो बर्ड्स हैं इनका जो फोसल रिकॉर्ड है वो बहुत कम है, क्योंकि इनकी बोन्स जो है बहुत जल्दी डिग्रेड हो जाती हैं, इस वजह से इनका परमानेंट रिकॉर्ड बहुत कम मिलता है। इसी तरीके से अगर हम इनके एलिमेंट्री कैनाल की बात करें तो इनके अंदर एडिशनल चैम्बर है, इनके अंदर क्रॉप है, गिजर्ड है। क्योंकि इनकी बीक के अंदर टीथ मौजूद नहीं है तो उसकी बजाय इनके अंदर गिजर्ड मौजूद है जो कि एक ग्राइंडिंग स्ट्रक्चर है। Crop store food, however gizzard help in crushing and churning the food. क्योंकि टीथ नहीं है तो ये जो गिजर्ड है इसका फंक्शन ये है कि जब ये कोई खुराक खाते हैं तो उसको छोटे छोटे टुकड़ों में तकसीम किया जाए। उसके अलावा gall bladder is absent in some seed eating birds. Respiration is by lungs. Reptiles के अंदर भी जो रेस्पिरेशन थी वो लंग्स के जरिए थी और बर्ड्स के अंदर भी जो रेस्पिरेशन है वो लंग्स के जरिए है। लेकिन अगर हम रेप्टाइल के मुकाबले में जो बर्ड्स हैं इनके लंग्स को कंपेयर करें तो जो बर्ड्स के लंग हैं ये हाईली एफिशिएंट हैं। उसकी वजह क्या है? क्योंकि जो बर्ड्स हैं ये काफी एक्टिव एनिमल्स हैं, इन्होंने एक्टिव फ्लाइट करनी होती है और एक्टिव फ्लाइट के लिए बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए होती है और एनर्जी प्रोडक्शन के लिए जो रेस्पिरेशन का प्रोसेस है वो बहुत ज्यादा अच्छा होना चाहिए। इसी वजह से इनके अंदर जो लंग्स हैं उनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी होती है। इनके लंग्स के अंदर जो स्टेल एयर है वो बहुत कम होती है। उसके अलावा lungs are spongy and inelastic. Air sacs are connected to the lungs for supplement respiration. ये हमने बात की थी कि इनके जो लंग्स हैं उनके अंदर एयर सैक्स मौजूद हैं। एयर सैक्स यहां तक कि इनकी जो हड्डियां हैं, खोखली जो होती हैं, वहां तक भी पहुंच जाते हैं। उसके अलावा जो बर्ड्स हैं इनके अंदर जो मुख्तलिफ किस्म की आवाजें पैदा होती हैं उनके लिए इनके इनकी बॉडी के अंदर खास स्ट्रक्चर मौजूद है जिसको सारिंग्स कहते हैं। तो इनकी मुख्तलिफ जो आवाजें हैं वो सारिंग्स की वजह से पैदा होती हैं। Heart is four chambered. Reptile के अंदर हमने देखा था कि रेप्टाइल का जो वेंट्रिकल है वो पार्शियली डिवाइडेड है, लेकिन जो बर्ड्स हैं इनका जो वेंट्रिकल है वो कंप्लीटली डिवाइडेड है और इनके अंदर फुल फ्लेज चार चैम्बर्स हैं हार्ट के, दो ऑरिकल हैं और दो वेंट्रिकल हैं। इसी तरीके से renal portal system is very much reduced. Red blood corpuscles are nucleated, oval and biconvex. जबकि मैमल्स की अगर हम रेड ब्लड सेल्स की बात करें तो उनके अंदर न्यूक्लियस मौजूद नहीं होता, इनके अंदर न्यूक्लियस मौजूद होता है। इनका जो किडनी है वो मेटानेफ्रिक किडनी है। हमने पहले बात की जो एम्फीबियंस थे उनके अंदर जो किडनी था वो मीजोनेफ्रिक था। इनके अंदर 12 पेयर्स ऑफ क्रेनियल नर्व भी मौजूद हैं। तो जो बर्ड्स हैं ये काफ़ी एडवांस एनिमल्स हैं, इनका रेस्पिरेटरी सिस्टम बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है, इनका हार्ट जो है वो फोर चैम्बर्ड है, इनके अंदर जो वेंट्रिकल के दो दोनों पोर्शन है वहाँ पे ब्लड की मिक्सिंग बिल्कुल भी नहीं होती। फ्लाइट के लिए इनके अंदर अडेप्टेशंस हैं, इनकी बोन हॉलो होती हैं और इनके अंदर खास स्ट्रक्चर है जिसको सारिंग्स कहते हैं, उसकी मदद से ये मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें पैदा कर सकते हैं।